नमस्कार, Knowledge पॉइंट में आपका स्वागत है। इस वीडियो में हम आपको 15 ऐसे जरूरी सवाल और उसके जवाब बताएंगे जो कि BPSC, BiharPolice, SSC, रेलवे जैसे अन्य प्रतियोगी परीक्षाओं में काम आएंगे। ये सवाल इतिहास, राजनीति विज्ञान, करंट अफेयर्स, भूगोल और विज्ञान से जुड़े होंगे। तो आइए देखते हैं आप कितने सवालों के सही सही जवाब दे पाते हैं। सवाल नंबर एक, बिहार का अधिकांश क्षेत्र किस मिट्टी से आच्छादित है? ए पहाड़ी मिट्टी से, बी कछारी मिट्टी से, सी रेगुर मिट्टी से, डी तराई मिट्टी से। इसका सही जवाब है बी कछारी मिट्टी से। सवाल नंबर दो, भारत के राज्यों में जूट उत्पादन की दृष्टि से बिहार का स्थान कितने स्थान पर है? ए पहले, बी दूसरे, सी तीसरे, डी चौथे। इसका सही जवाब है बी दूसरे। सवाल नंबर तीन, कुंवर सिंह अंग्रेजों के खिलाफ अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह में किस जगह शामिल हुए थे? A Ara, B Patna, C Bettiah, D Varanasi. इसका सही जवाब है ए आरा। सवाल नंबर चार, सरकार के विरोध में असेंबली में बम फेंकने के समय भगत सिंह की उम्र क्या थी? ए इक्कीस साल, बी इक्कीस साल से थोड़ा ज्यादा, सी पच्चीस साल, डी पच्चीस साल से थोड़ा ज्यादा। इसका सही जवाब है बी इक्कीस साल से थोड़ा ज्यादा। सवाल नंबर पांच, कश्मीर का अकबर नाम से प्रसिद्ध सुल्तान कौन था? A Sultan Shamsuddin Shah, B Sultan Qutubuddin, C Sultan Sikandar, D Sultan Zainul Abidin. इसका सही जवाब है डी सुल्तान जैनुल आबिदीन। सवाल नंबर छह, कौटिल्य की पुस्तक अर्थशास्त्र किस विषय पर आधारित है? ए आर्थिक संबंध, बी शासन कला के सिद्धांत और अभ्यास, सी विदेश नीति, डी धन संचय। इसका सही जवाब है बी शासन कला के सिद्धांत और अभ्यास। सवाल नंबर सात, राज्य लोक सेवा आयोग का अध्यक्ष किसके द्वारा नियुक्त किया जाता है? ए संघ लोक सेवा आयोग के अध्यक्ष द्वारा, बी भारत के राष्ट्रपति द्वारा, सी राज्य के राज्यपाल द्वारा, डी मुख्यमंत्री द्वारा। इसका सही जवाब है सी राज्य के राज्यपाल द्वारा। सवाल नंबर आठ, देश के सभी नागरिकों को एक विशिष्ट पहचान संख्या प्रदान करने की केंद्र सरकार की महत्वाकांक्षी योजना का क्या नाम है? A Aadhaar, B focus, C Parivartan, D इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है ए आधार। सवाल नंबर नौ, राष्ट्रपति के त्याग पत्र की सूचना उपराष्ट्रपति किसको देता है? ए प्रधानमंत्री को, बी जनरल को, सी लोकसभा अध्यक्ष को, डी इनमें से कोई नहीं। इसका सही जवाब है सी लोकसभा अध्यक्ष को। सवाल नंबर दस, यकृत और मांसपेशियों में ऊर्जा किस रूप में जमा होती है? ए कार्बोहाइड्रेट के रूप में, बी वसा के रूप में, सी प्रोटीन के रूप में, डी ग्लाइकोजन के रूप में।
इसका सही जवाब है डी ग्लाइकोजन के रूप में। सवाल नंबर ग्यारह, सबसे छोटा जीव वह कौन सा है जो खुद से अपना विकास और प्रजनन करने में समर्थ होता है? ए विषाणु, बी जीवाणु, सी माइकोप्लाज्मा, डी बैक्टीरियोफेज। इसका सही जवाब है सी माइकोप्लाज्मा। सवाल नंबर बारह, आईपीएल फ्रेंचाइजी अहमदाबाद ने टीम का नाम निम्न में से क्या रखने की घोषणा की है? A Gujarat Titans, B Gujarat Tiger, C Gujarat Lions, D Gujarat Shakti. इसका सही जवाब है ए गुजरात टाइटंस। सवाल नंबर तेरह, भारतीय रिजर्व बैंक ने रेपो रेट को कितने प्रतिशत पर बरकरार रखा है? ए चार प्रतिशत, बी तीन प्रतिशत, सी दो प्रतिशत, डी पाँच प्रतिशत। इसका सही जवाब है ए चार प्रतिशत। सवाल नंबर चौदह, सुल्तानपुर बर्ड सेंचुरी कहाँ स्थित है? ए चंडीगढ़ में, बी भरतपुर में, सी गुड़गांव में, डी गांधीनगर में। इसका सही जवाब है सी गुड़गांव में। सवाल नंबर पंद्रह, सबसे बड़ी तटीय रेखा किस देश की है? A USA, B Australia, C Canada, D Bharat. इसका सही जवाब है सी कनाडा। पिछले सेट में हमारे जिन दर्शकों ने सबसे ज्यादा सवालों के सही जवाब दिए उनके नाम है wanted boy Prabhat Kumar, Kunal Yadav, Santosh Kumar Chaurasia, Priya Yadav official, Amit Kumar Yadav, Narendra Kumar, Saurabh Mishra, Jivendra Kumar, Roshan education centre, Anupriya, Amarjeet Kumar, Dheeraj Kumar, Mohammad Saqib, Ranjan. आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। हमारे इस सेट में आप कितने सवालों के सही जवाब दे सके हैं हमें कमेंट में लिखकर जरूर बताएं। सबसे ज्यादा सही जवाब देने वालों का नाम हम अगले वीडियो में बताने की कोशिश करेंगे। साथ ही आपको हमारी यह सीरीज फायदेमंद लगी तो इस वीडियो को लाइक और शेयर भी करें ताकि ये अन्य अभ्यर्थियों के भी काम आ सके। तो आज के इस वीडियो में इतना ही, तब तक के लिए दीजिए इजाजत, नमस्कार।